एनईबी थाना अंतर्गत गुरुवार को जहर खुरानी मामले में 1.5 लाख रुपए की लूट का 24 घंटे में पुलिस ने पर्दाफाश कर दिया है। जेडी हॉस्पिटल के संचालक महेश चंद गर्ग ने रिपोर्ट लिखाई थी कि उसका कर्मचारी भरतलाल 1.5 लाख रुपए कोटक महिंद्रा बैंक दिवाकरी शाखा पर जमा कराने गया था, जहां उसे दो अज्ञात बदमाशों ने केले में नशीला पदार्थ खिलाकर अचेत कर दिया और उससे 1.5 लाख रुपए लूट लिए। पुलिस ने तत्परता से कार्यवाही करते हुए एसपी राहुल प्रकाश के निर्देशानुसार सीओ सिटी जयसिंह नथावत के नेतृत्व में टीम गठित कर मौके पर जाकर छानबीन की। छानबीन में पुलिस ने आसपास और बैंक में लगे सीसीटीवी कैमरों की फुटेज को खंगाला और आसपास के लोगों से भी पूछताछ की, लेकिन किसी तरह की लूट का अंदेशा नजर नहीं आया। वहीं पुलिस ने बैंक के आसपास पीड़ित के कहे अनुसार केला खिलाने की बात को ध्यान में रखते हुए केले के छिलके को भी ढूंढा, लेकिन पुलिस को वो भी नहीं मिल पाया। पुलिस को अंदेशा था कहीं पीड़ित पुलिस को और अपने मालिक को गुमराह तो नहीं कर रहा। पुलिस ने सख्ती से भरतलाल से पूछताछ की। इस पर वह जल्दी ही टूट गया और उसने अपने द्वारा रची गई लूट की पूरी कहानी बताई। भरतलाल ने बताया कि उसे केला नहीं खिलाया गया था, बल्कि पैसों पर नियत खराब होने के चलते नींद की गोलियां खाकर अचेत हो गया था। उससे पहले पैसों को वह घर पर रखाया था और नींद की गोली खाने के बाद आसपास के लोगों ने पुलिस को सूचना दी थी।
पुलिस को सूचना मिली थी कि जेडी अस्पताल के जो संचालक है उन्होंने अपने कर्मचारी भरतलाल शर्मा को 1.5 लाख रुपए कोटक महिंद्रा बैंक में जमा कराने के लिए दिए थे और कोटक महिंद्रा बैंक के पास में जो भरतलाल शर्मा जी हैं उनको किसी दो अज्ञात व्यक्तियों ने केला खिला दिया और जिससे उनको बेहोशी छा गई और बेहोशी छाने के बाद में उनका जो पैसा है वहाँ से पार हो गया। जिस संबंध में पुलिस मौके पर गई और जो संचालक महोदय हैं जेडी अस्पताल के श्री महेश चंद्र गर्ग जी, उनके द्वारा एफआईआर दी गई। एफआईआर देने के बाद में जो भरतलाल जी से संपर्क किया तो वो जेडी अस्पताल में जेर इलाज थे क्योंकि उनको बेहोशी छा रही थी। इस संबंध में जब उनसे भी पूछा गया भरतलाल जी से कि भाई क्या घटना हुई, तो उन्होंने भी बार बार इसी चीज़ को तायद किया कि मुझे दो अज्ञात व्यक्तियों ने केला खिला दिया और मुझे बेहोशी छा गई और लेकिन पैसा मेरे पास में था, वो पैसा किसी ने चोरी कर लिया है। इसके बाद में पुलिस जैसा कि उसने भरतलाल शर्मा ने बताया था कि केला खाया, उस जगह पे गई कि जहां उसने केला खाया वहां पर केले का छिलका नहीं मिला। इसके बाद में पुलिस कोटक महिंद्रा बैंक पे गई और वहां के सीसीटीवी खंगाले, आसपास के दुकानदारों से पूछताछ करी तो सीसीटीवी फुटेज के अंदर भी यही चीज़ दिख रही है कि जो भरतलाल शर्मा है वो बैंक के अंदर ना घुसकर बाहर ही रहता है और बाहर ही घूमता फिरता रहता है, लेकिन बैंक के अंदर नहीं घुसता और फिर बाहर ही फोन करके अपने स्टाफ कर्मचारियों को बुलाता है और बताता है कि भाई मेरे साथ में लूट हो गई और स्टाफ कर्मचारी उसको हॉस्पिटल में एडमिट करा देते हैं। इसके बाद भी हमने मुखबिर खास भी लगाए अपने और पुलिस की टीम लगाई और हमारे पुलिस की जो टीम है श्रीमान एसपी साहब के द्वारा, श्रीमान एसएचओ साहब, एडिशनल साहब, सीओ साहब के द्वारा तैयार की गई और हमने अपने मुखबिर खास और टीम को लगाया और उसमें एक चीज़ सामने आई कि जो पीड़ित भरतलाल शर्मा है उसको पैसों की जरूरत थी क्योंकि वो मकान खरीदने के चक्कर में था। हमने और जो चीज़ें उठाई कि भाई किस तरह का है क्या है, तो ये चीज़ सामने आई कि उसकी नीड थी पैसे की, तो उसको पैसे की रिक्वायरमेंट थी। तो आज हम उसको लेकर आए थाने के अंदर, थाने के अंदर पूछताछ करी, गहनता से पूछताछ करी और वो आके टूट गया।
क्या नाम है आरोपी का?
और जी
क्या नाम है आरोपी का?
आरोपी का नाम भरतलाल शर्मा सन ऑफ सोहनलाल शर्मा है। वो मकान नंबर 18 जनता कॉलोनी मुंगस्का का रहने वाला है और पिछले 5 साल से जेडी अस्पताल के अंदर सेल्स पर्सन के रूप में कार्य करते हैं।
इस तरह के।
बिल्कुल केले की झूठी कहानी रची थी और इसमें से इसने जो 1.5 लाख है, 1.5 लाख में से इसने 1,30,000 रुपये अपने घर के अंदर छुपाया और बाकी का जो 20,000 रुपये इसने अपने इंडियन ओवरसीज बैंक के जो खाते में, जो इसके ज्वाइंट अकाउंट है इसकी वाइफ के नाम और इसके खुद के नाम, उसमें उसने ट्रांसफर किया है।
राशि बरामद कर ली है।
बिल्कुल राशि 1,30,000 रुपये बरामद कर ली है, वो बैग भी बरामद कर लिया है जिसके अंदर वो राशि थी।